हेलो फ्रेंड्स कैसे हैं आप सब में उम्मीद करता हूँ आप सब बहुत अच्छे से होंगे मैं सुमी शर्मा टेक्टूसाम चनल में आप सब का एक बाप फिर से स्वागत करता हूँ दोस्तों जैसा कि आप देख रहे हैं मेरे पास है ये बॉक्स इसके अंदर है कैनन का कैमकोरडर इसका मॉडर नमबर है बिक्सिया HF-R800 आज के वीडियो में हम इसके अन्बॉक्सिंग करेंगे रिव्यू करेंगे इसे यूज करके भी देखेंगे साथी साथ हम ये भी बात करने वाले हैं कि हमें अपने यूट्यूब वीडियो के लिए DSLR कैमरा परचेज करना चाहिए या फिर कैमकोरडर परचेज करना चाहिए तो आईए वीडियो को शुरू करते हैं और सबसे पहले करते हैं इसे open और देखते हैं कैसा है Canon का ये camcorder तो Canon का ये camcorder इस तरह की packing में आता है यहाँ पर आप Canon की branding देख सकते हो यहाँ पर product की image दी गई है और इस side आप देख रहे हो MP4 35 Mbps SDXE यानि इसका जो output वीडियो हमें मिलने वाला है वो MP4 format में मिलने वाला है और आप सब जानते हो YouTube पर जो वीडियो हम upload करते हैं वो भी MP4 format में होती है यानि इसके format को change करने की हमें जरुरत नहीं पढ़ने वाली है इससे जो भी वीडियो हमें मिल रही है जो भी output मिलेगा उसे हम direct YouTube पर upload कर सकते हैं यहाँ पर आप देख रहे हो इसका model number है Big Siya HFR800 और इसके अलाबा HD camcorder है यह full HD camcorder है यानि 2080 pixel का हमें यहाँ पर video output मिलता है और इसके अलाबा यहाँ पर आप देख सकते हो HDMI support हमें इसके अंदर मिल जाता है box के इस side आप देखोगे तो यहाँ पर भी इसकी कुछ detail वगरा दी गई है यहाँ आप देख सकते हैं इसकी MRP 49,999 रूपीज लेकिन इस समय Amazon पर यह आपको मिल जाएगा 38,999 रूपीज में Canon के इस camcorder पर हमें 2 साल की warranty मिलती है और यह है इसकी user guide इसके अंदर आपको इसके बारे में सारी detail दी गई है क्या क्या इसके features हैं, functions हैं, कैसे हमें इसे use करना है और इसके साथ हमें एक warranty card भी मिल जाता है तो इस box के अंदर हमें कुछ cables और accessories दी गई है जैसे कि आप देख सकते हो, यह एक USB cable है इस side हमें normal USB connector दिया गया है और दूसरी side में इस type का connector यहां दिया गया है और इसके अलावा यहाँ पर हमें एक HDMI cable भी दी गई है जिसकी लंबाई है, लगभग 1 meter इसके एक side में आपको mini HDMI connector दिया गया है और दूसरी side में normal HDMI connector दिया गया है इसके अलावा इसके अंदर एक adapter भी दिया गया है यहां आप देख सकते हो, Canon Compact Power Adapter model number है CA110 इसके एक end पर आपको इस तरह का connector देखने को मिल जाता है यहां पर आप इसकी सारी details देख सकते हो output 5.3 volt 1.5 ampere यहां पर Canon CA110 इसका model number दिया गया है यहां पर इसका जो plug है आप देख सकते हो जब हम इसको इसको इस तरह से मोडेंगे तो इसका जो plug है वो Indian plug नहीं है और ना ही इसके साथ कोई adapter दिया गया है जिससे हम अपने Indian socket में इसे connect कर पाएं तो इसके लिए आपको अलग से एक adapter purchase करना पड़ेगा इसके लावा यहां पर हमें इसकी बैटरी देखने को मिलती है यह है Canon की बैटरी जो की हमारे camcorder में लगने वाली है दूसरी साइड आप देखोगे तो यहां पर इसकी सारी detail आप पढ़ सकते हो यह battery का model number बगएरा सारा कुछ यहां पर आप देख सकते हो तो आप देख सकते हो यह है Canon का camcorder और बहुत ही light weight है compact size है मेरी हतेली में आराम से यह आ रहा है आप easily इसे कहीं भी carry कर सकते हो लेके जा सकते हो और कहीं पर भी आप अपना video shoot कर सकते हो इससे video shoot करना बहुत ही आसान है यहां पर Canon की branding दी गई है और यहां आप देख सकते हो 57X Advanced Zoom हमें इसके अंदर मिल जाता है यहां पर इसका model number दिया गया है Vixia HFR800 और इससे हम HD quality की video shoot कर सकते हैं और यहां उपर की तरफ आप देख सकते हो 32X Optical Zoom HD CMOS Optical Image Stabilizer इसके साइड आप देखोगे तो यहां पर battery की slot दी गई है जो battery इसके साथ आई है उसे हमें यहां पर install करना होगा camcorder के साइड आप देख सकते हो यहां पर दो LED indicator हमें दिये गया है एक access का indicator यहां पर मिल जाता है और दूसरी साइड यहां पर power और charging का indicator हमें दिया गया है और यहां पर red color का एक switch दिया गया है जब हम इसे press करेंगे तो हमारी video shoot होना start हो जाएगी video record होना start हो जाएगी और अगर हम इसे दोवारा से press कर देते हैं तो हमारी video recording stop हो जाती है और यहां पर आप देख सकते हो इस तरह का step यहां पर दिया गया है जिससे की आप इसे properly hold कर पाऊगे और आपको बिल्कुल भी problem नहीं होने वाली है इसे hold करने में पूरी तरह से यह हमारी हतेली के अंदर आ रहा है और अच्छी तरह से grip इसकी बन रही है और यहां पर इसका lens दिया गया है जिसके उपर shutter लगा हुआ है shutter को open करने के लिए आप यहां पर एक switch देख रहे हो sliding switch है जब हम इसे नीचे की तरफ करेंगे तो हमारे lens का cover हट जाएगा आप देख सकते हो lens का cover open हो गया है जब आपको इस shutter को बंद करना हो बेहितरीन quality में record कर सकते हैं कोई भी noise वगेरा जादे नहीं आती है इसके अंदर noise cancellation का feature भी दिया गया है और इसके नीचे की तरफ यहां पर हमें tripod mount का option मी मिल जाता है हम इसे tripod पर mount कर सकते हैं और यह आप देख रहे हो sliding button यहां पर दिया गया है उसका connector हमें यहां पर connect करना होगा जिससे की हम इसकी battery को charge कर पाएं battery को इस तरह से रखना है उपर की तरफ slide कर देना है तो हमारी battery यहां पर lock हो चुकी है और यहां पर आप देख सकते हो इसकी screen पहली बार जब हम इसे use करते हैं तो यहां पर हमें अपनी language बगएरा select कर लेनी है हम English पर click कर देते हैं और उसके बाद next पर click कर दीजे date format select करना है हम यही रहने देते हैं उसके बाद आपको date select कर लेनी है जो भी date हमें select करनी होगी हम यहां से कर लेंगे त्री इंच की touch screen दी गई है जो की काफी बड़िया से काम करती है इसका जो touch है वो काफी sensitive है और यह अच्छे से काम करती है तो इसे on करना बहुत ही आसान है जब भी आप इसकी screen को on करोगे तो यह अपने आप ही on हो जाएगा और आप चाहो तो जो on off का button है इससे भी आप इसे on off कर सकते हो और इसके अलाबा यह जो button दिया गया है इससे आप अपनी recording को play करके देख सकते हो और यह है हमारा SD card slot इसके अंदर हम SD card लगा सकते हैं और card लगाने के बाद आप इसको बंद कर सकते हो इस camcorder के साथ कोई भी SD card नहीं आया है यह USB connecting port है यह mini HDMI out हमें यह मिल जाता है यह AB out का है इसमें हम अपना headphone लगा सकते हैं और साथी साथ सबसे बड़ी चीज़ यह है Canon के इस camcorder में हम external mic भी connect कर सकते हैं बोया का mic भी हम यहाँ पर connect कर सकते हैं और काफी अच्छी तरह से अपनी voice को record कर सकते हैं उपर की साइड में हमें यहाँ पर एक button दिया गया है इससे हम zoom in और zoom out कर सकते हैं साथी साथ इसकी screen को हम tilt कर सकते हैं जैसे मान लीजिए आप इस तरह से इसकी screen को tilt करना चाहें तो इस तरह से कर सकते हैं इसके लावा आप इस तरह से भी इसकी स्क्रीन को इस तरह से भी आप रख सकते हैं तो हमने इसका माइक भी करेट कर दिया है और इसके मैं कुछ शॉट्स आपको दिखाता हूँ इससे हम कैसे शॉट्स ले सकते हैं तो दोस्तों कैनन का ये कैमकोडर कमाल का कैमकोडर है बहुत ही जवर्दस्त है क्वालिटी भी बहुत ही बेहतरीन लग रही है इसके अलाबा अगर आप कंपेर करोगे इसे DSLR कैमरे से तो भहिया DSLR कैमरे की जो क्वालिटी होती है वो काफी जवर्दस्त होती है लेकिन आप एक बात का ध्यान रखो DSLR कैमरा होता है फोटो इमेज लेने के लिए यानि फोटो शूट करने के लिए होता है वो बेसिकली वीडियो शूट करने के लिए नहीं बना होता है लेकिन कैम कॉडर इस्पेशली वीडियो बनाने के लिए वीडियो शूट करने के लिए बनाए जाते हैं, डिजाइन किया जाते हैं, इसलिए इससे वीडियो शूट करना बहुत ही आसान होता है, और काफी आसानी से हम इसे यूज कर सकते हैं, इसके अंदर कोई भी आपको फोकस, जूम, आईएसो बगेरा सेट करने की कोई भी जरू नहीं है जबकि DSLR कैमरा यूज करना पहले तो आपको सीखना पड़ेगा बहुत सारी चीज़ें आपको इसमें सेट करनी पड़ती है DSLR में इसके अलावा अगर मान लीजिए आपको एक डेड़ घंटे की कोई वीडियो शूट करनी है तो DSLR कैमरे की बैटरी इतनी देर नहीं चल सकती जबकि Came quarter के साथ ऐसा बिलकुल भी नहीं है Came quarter में आप डिरेक्ट इसके एड़क्टर की केबल को connect करके पावर को connect करके भी यूज कर सकते हो चाहिए आप 2 गंटे यूज करो तीन गंटे यूज करो इसकी पावर खतम होने वाली नहीं है इसके अलाबा अगर आप खुद अपने आपी अपनी वीडियो शूट करते हो तो हमें DSLR कैमरा यूज करने में काफी दिक्कत होती है हमारा जो फोकस है वो काफी इदर उदर भागता रहता है तो उसमें हमें काफी दिक्कत होती है इसके साथ ऐसा कुछ भी नहीं है इसे आप ट्राइपोड पर लगा कर सामने रख दीजे इसे ओन कर दीजे और बस अपना वीडियो स्टार्ट कर दीजे बोलना स्टार्ट कर दीजिए अपना वीडियो शूट करना स्टार्ट कर दीजिए इसके अलावा बहुत ही कॉम्पेक्ट है माल लीजिए आपका कोई ब्लॉग चैनल है आप बाहर घूम रहे और बहां पर आपको लगा कि यार यहां पर हमें वीडियो शूट करनी चीए तो आप तुरंत अपना कैमकोडर निकाल के बहां पर वीडियो शूट कर सकते हो जबकि DSLR के साथ ऐसा नहीं है DSLR काफी हैवी होता है उसके साथ आपको बैटरी पैक भी लेके जाना पड़ेगा यह बहुत ही लाइट वेट है कॉमपेक्ट है आप अपने बैग या परस के के लिए वीडियो शूट करना चाते हैं तो सीजी सी बात यह है भीया DSLR भी मत खरीदो कैमकोडर भी मत खरीदो आप अपने स्मार्टफॉन से ही वीडियो शूट करो और यूटूब पर अपलोड करो वो ज़्यादा बड़िया रहेगा स्मार्टफॉन से भी बहुत के डिस्क्रिप्शन में दे रखा है महां से जाकर आप इसे पर्चेश कर सकते हैं आज के लिए इतना ही दोस्तों मिलते हैं अपने नेक्स्ट वीडियो में तब तक के लिए जैहिन वन दे मातरव